तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं शीन पेन की ट्रीटमेंट के बारे में। मोस्ट इफ़ेक्टिव ट्रीटमेंट है जो आपके शीन पेन को इंस्टेंट रिलीव करेगी। ठीक है दोस्तों, तो आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल फिजियो मंत्र में और मैं हूँ डॉक्टर मुस्तफ़ा, फिजियोथेरेपिस्ट। दोस्तों, शीन पेन बहुत कॉमन पेन होता है उन लोगों में जो लोग लॉन्ग डिस्टेंस रन करते हैं, उन लोगों में जिनके एंकल स्टीफ है, और थर्ड वो लोग होते हैं जिनके काफ मसल्स यानी कि हमारी ये काफ मसल्स टाइट होते हैं, उन लोगों को भी शीन पेन होने के चांस सबसे ज़्यादा होते हैं। दोस्तों, काफ मसल्स करने के लिए मैंने लास्ट एपिसोड में आपको एक FOAM Rolling Technique दिखाई थी।
रिलीज।
अगर आपने हमारा वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने उसकी लिंक रखी हुई है, आप एक बार ज़रूर से देख लेना। ठीक है दोस्तों, शीन पेन को रिलीव करने के लिए इन तीन ट्रीटमेंट का यूज़ किया जाता है। एक है फोम रोलर, दूसरा है टेनिस बॉल और तीसरा है थंब से मसाज करना, जिसको एम एफ आर भी बोला जाता है। ठीक है दोस्तों, शीन पेन उन लोगों को होता है जो लोग रनिंग करते हैं। इम्प्रॉपर warmup के कारण शीन पेन होता है। जो लोग काफ़ी दिनों से रनिंग नहीं कर रहे थे और अचानक से दो किलोमीटर तीन किलोमीटर रनिंग करना स्टार्ट कर देते हैं, उन लोगों को बहुत ही कॉमन होता है शीन पेन करना, क्योंकि मसल्स को आदत नहीं है इतना रन करने की और आप अचानक से उसको रन करवा देते हो तो उससे क्या होगा, मसल थक जाएगा और स्पाज्म में चला जाएगा। ठीक है, उसके लिए आपको क्या करना है, फर्स्ट आइसिंग करनी है, उसके बाद आपको FOAM Rolling Technique यूज़ करनी है। ठीक है, जो दिखाता हूँ आपको इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं फोम रोलर की मदद से कैसे शीन पेन को ट्रीट किया जाए। नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे बॉल से कैसे ट्रीट करेंगे और उसके नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आपको थंब से यानी कि एम एफ आर से उसको कैसे रिलीज़ करोगे। ठीक है, तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और दिखाता हूँ फोम रोलर से आप कैसे शीन पेन को ट्रीट करोगे। तो दोस्तों, उसके लिए आपको एक फोम रोलर की ज़रूरत पड़ेगी, जो अगर आपके पास नहीं है तो आप पीवीसी का कोई मोटा सा पाइप ले लो, उसके ऊपर कोई कपड़ा लपेट के उसको आप ऐसे फोम रोलर बना सकते हो। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे मैंने आपको काफ के लिए रोलिंग बताई थी ऐसे ही रोलिंग करनी है, मगर इसमें थोड़ी सी मॉडिफिकेशन है। ठीक है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको शीन पेन कहाँ होता है कि ये हमारी जो बोन होती है शीन बोन, ठीक है, उसके ऊपर होता है मसल्स, वो जाता है स्पाज्म में, स्ट्रेस में, जिससे आपका पेन बढ़ता है, जिसको हम shin splint बोलते हैं, शीन पेन बोलते हैं। ठीक है, काफ रोलिंग में हमने काफ पे रोलिंग किया था, शीन पेन के लिए हमको काफ और ये बोन है उसके बीच में, यानी कि ये बोन्स आप ऐसे ऐसे स्लाइड करोगे तो आपको हार्ड वाला पार्ट यहाँ पे खत्म होके सॉफ्ट वाला पार्ट फील होगा। तो आपको जो सॉफ्ट वाला पार्ट और हार्ड वाला पार्ट खत्म होता है उसके बीच में आपको रोलिंग करवानी, क्योंकि वहां से ही आपका शीन पेन स्टार्ट होता है। अगर आप उसको रिलीव कर दोगे तो वो ऑटोमेटिक से आपका पेन वैनिश हो जाएगा। ठीक है, तो हम लोगों को क्या करना है, पैर को सीधा रख के पहले उसको टर्न करवाना है और उसके ऊपर पूरा आपको यहाँ से लेके यहाँ तक रोलिंग करना है। मगर आपको ये रोलिंग भी ध्यान से करनी है, जैसे मैंने आपको काफ के लिए बताया था कि शोल्डर में इंजरी या बैक में इंजरी नहीं होनी चाहिए, रोलिंग अगर आप फुल रोलिंग करते हो तो उससे आपको क्या होगा, शोल्डर में इंजरी होने के चांस बढ़ जाते हैं। तो क्या करना है आपको, इस तरह से हाफ हाफ पार्ट में रोलिंग करनी है। इस तरह से पूरा रोल, इस तरह से पूरा रोल नहीं करना है, ठीक है, वरना शोल्डर में या बैक में इंजरी होने के चांस बढ़ते हैं। तो आपको क्या करना है, हाफ हाफ पार्ट में इस तरह से रोलिंग करनी है। उसके बाद एक पैर को इसके ऊपर रख के वापस से यहाँ पे आपको थोड़ा पेन होगा क्योंकि ये पेनफुल रोलिंग होती है। इस तरह से हम रोलिंग करेंगे। 15 रिपीटेशन के तीन सेट करने हैं। इस तरह से आप रोलिंग करोगे। उसके बाद लोअर पार्ट का रोलिंग हो गया, अब अपर के लिए आप इस तरह से रोल करोगे। ठीक है दोस्तों, तो ये थी हमारी फर्स्ट टेक्निक शीन पेन को रिलीव करने के लिए। अब दिखा रहा हूँ सेकेंड टेक्निक। अब आपको सेकेंड टेक्निक में क्या करना है, जहाँ पे आपका पेन है वहाँ पे आपको रुक जाना है। ठीक है, अगर मैं आपको, मैं यहाँ पे रोल करता हूँ, ठीक है, मैं रोल करता करता यहाँ जा रहा हूँ, अब मुझे लग रहा है हाँ मुझे यहाँ पे पेन है, तो मैं क्या करूँगा कि एक पैर को उसी के ऊपर रख दूंगा और ये वाली मूवमेंट करवाऊंगा। पंजे को ऊपर नीचे करवाना है और इस पैर से नीचे की तरफ पुश करना है। ठीक है, फिर से रोल करेंगे, जहां भी हमको टेंडर पॉइंट मिलेगा वहां हम रुक जाएंगे और फिर वही टेक्निक करेंगे। इससे क्या होगा, वहां पे जो टेंडर पॉइंट है वो ब्रेक हो जाएगा और आपका पेन इंस्टेंट रिलीव हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये थी हमारी सेकंड टेक्निक। अब दिखा रहा हूँ हमारे आज के एपिसोड की थर्ड टेक्निक। दोस्तों हमने फर्स्ट एंड सेकंड टेक्निक में अंदर वाले मसल्स को रिलीज किया था, ठीक है। अब थर्ड टेक्निक में हम क्या करेंगे, बाहर के मसल को रिलीज करने वाले हैं। ठीक है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, फर्म रोलर को ऐसे रख देना है इस तरह से, और आपका ये वाला ऊपर वाला मसल्स इसके ऊपर आना चाहिए। पैर को इस तरह से टर्न करवा देना है। ठीक है, इस तरफ से ये वाला पैर पंजा आपका इस तरफ निकलना चाहिए, ऐसे सीधा नहीं रहना चाहिए, वरना बोन पे आएगा, बोन हर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो आपको क्या करना है, इसको अंदर की तरफ मोड़ना है और इसको इस तरफ से आपको रोल करवाना है। ये रोलिंग भी बहुत इफेक्टिव है, मसल को रिलीज करेगी और आपके टेंडर पॉइंट को ब्रेक करेगी। तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने दिखाया आपको FOAM ROLLER की मदद से आप कैसे शीन पेन को रिलीव कर सकते हो। और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे टेनिस बॉल से कैसे शीन पेन को रिलीव किया जाए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसे ही नई इफेक्टिव ट्रीटमेंट के साथ। ठीक है, चलिए bye bye.
Thank you, keep watching, subscribe करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thank you.